बात उन दिनों की है जब लोग अपने बच्चों को विद्या प्राप्त करने के लिए गुरुओं के आश्रम में भीजा करते थे बालक वर्दराज जब पांच वर्ष का हुआ तो उसके पिता ने भी उसे शिक्षा ग्रहन करने के लिए एक आश्रम में भीजा आश्रम में गुरुजी ने अन्य बालकों के समान ही वर्दराज को भी पढ़ाना प्रारंब किया वर्दराज आश्रम में रह तो रहा था लेकिन उसका मन पढ़ाई में नहीं लगता था गुरु जी ने उसे तरह तरह से पढ़ाना और समझाना चाहा लेकिन उसे कुछ भी समझ ना आता था गुरु जी जो कुछ पढ़ाते उसे वह यादी नहीं रख पाता था उसकी ऐसी स्थिती देखकर आश्रमवासी बच्चे उसे मंद बुद्धी कहकर चड़ाने लगे इसी प्रकार पांच वर्ष बीट गए धीरे धीरे उसके सहपाथी उससे आगे बढ़ते गए पर वर्दराज वहीं कवहीं वह कुछ भी विशेश ना सीख सका था उसके साथ जो पढ़ने आये थे वे तो आगे बढ़ी गए जो बात में आये वे भी उसे पीछे छोड़ आगे निकल गए एक दिन गुरु जी भी हार मान गए निराशो कर उन्होंने वर्दराज से कहा बेटा वर्दराज मैं समझता हूँ कि पढ़ना लिखना तुम्हारे वश की बात नहीं है जितना प्रयत्न मुझे करना था उतना मैंने किया पर मुझे लगता है कि विद्याधन तुम्हारे भागे में नहीं है इससे अच्छा तो यही है कि तुम अपने घर जाओ और वहां का काम काज देखो वर्दराज अस्पंजस में पढ़ गया गुरु जी के मना करने के कारण उसे अपना भविश्य अंधकार मैं लगने लगा उसे यह चिंता भी सताने लगी कि घर लोटने पर उसके पिता क्या सोचेंगे गाओं के लोग भी उसे मूर्क महा मूर्क कहकर दुदकारेंगे वर्दराज करधरवी तो क्या उसने अपना सामान समेटा गुरु जी के चरण चुए और वहां भारी मन से विदा हुआ वहां उदास होकर अन्मने भाव से चला जा रहा था घर वापस जाने का उसका जरा भी मन नहीं था पर कोई और ठिकाना भी तो नहीं था कहां जाए, क्या है उसकी समझ में कुछ भी नहीं आ रहा था वहां सवेरे चला था और अब दोपहर हो आई थी रास्ते में खाने के लिए गुरुजी ने उसे थोड़ा सत्तू दिया था उसे भूप प्यास भी लगाई थी चलते चलते उसे एक कुवा दिखाई दिया वहां पानी पीने के लिए कुवें पर पहुँचा वहां उसने देखा कि पानी खीचने की रसी की रगड़ से कुई की जगट पर निशान पढ़ गए हैं और मिट्टी के घड़ों को रखने से जमीन पर गड़े पढ़ गए हैं यह द्रिश्य वर्दराज के मस्तिष्क में बिजली की तरह कौन गया उसने विजार किया कि जब रसी की बार बार रगड़ खाने से कठोर पत्था पर निशान पढ़ सकते हैं तो क्या लगातार परिश्रम करने से मैं विद्वान नहीं बन सकता बस फिर क्या था वर्दराज के मन में आशा की किरण चली वहां बुद्बुदाने लगा मैं भी लगातार परिश्रम करूँगा अपने पाठो को मन लगा कर बार बार पढ़ूँगा और उन्हें चाथ करूँगा फिर देखता हूँ कि मुझे विद्वा कैसे नहीं आती वर्दराज ने कुएं पर हात मुया और कहरी सांस लेकर आगे की ओर बढ़ा अब वह सभी प्रकार की चिंताओं से मुप्त था इतना कि उसे भोग प्यास की भी चिंता नहीं रही थी वह तेज कदमों से चला हा था अब वह दूसरी ही तरह का वर्दराज नहा था वह घर की ओर नहीं बलकि आश्रम की ओर लौट चला था सूरियास तो होने को था गुरुजी आश्रम की वर्दा में टह लहे थे तब ही उन्होंने वर्दराज को आते हुए देखा उन्हें लगा कि शायद आश्रम में कुछ छूट गया हो जिसे लेने वह लौटा है वर्दराज ने गुरुजी के पास पहुँचकर उनके चरण स्पर्ष किये गुरुजी ने प्याश से पूछा क्या बात है बेटा क्या तुम्हारा कुछ समान छूट गया जिसे लेने तुम्हें लौटना पड़ा वर्दराज नमरता पूर्वक बोला हाँ गुरुजी मेरी विद्या यही छूट गई है जिसे इस बार मैं अवश्य लेकर जाऊंगा अब मेरी आखें खुल गई है मैंने निश्चे किया है कि मैं पूरी लगन और परिश्रम से पढ़ूँगा अब कभी आपको निराज होने का अफसर नहीं दूगा गुरुजी का दिल पसीच गया उन्होंने वर्दराज को और से देखा उसकी आँखों में चमक थी गुरुजी ने इतना भरी ही कहा तुम जो कुछ कह रहे हो यदि उसे कर दिखाओगे तो मुझे बड़ी प्रसनिता होगी वर्दराज ने पढ़ाई प्रारंभ की अब तो उसकी भूक और नेंद पता नहीं कहां गुम हो गई थी वहाँ देर राह तक पढ़ता और प्रहता सबसे पहले उठ जाता वहाँ अपना एक शन भी व्यर्थ ना कवाता आने के समान कठिन लगता था अब वही सरल लगने लगा था गुरुजी और अन्ने पालक वर्दराज में आए इस परिवर्तन को देख आश्चरे चकित रह गए अब वर्दराज की गिंती प्रतिभावान बच्चों में होने लगी यह उसकी लगन और कठोर परिश्रम का ही चमतकार था जानते हो यही वर्दराज आगे चलकर संस्कृत के महान विद्वान बने संस्कृत के सबसे बड़े विद्वान पाणिनी के बाद वर्दराज का ही नाम आता है